नमस्कार, मैं हूं निकिता और आप देख रहे हैं Satya Hindi डॉट कॉम। चलिए एक नजर डालते हैं अब तक की सुर्खियों पर।
झारखंड में जमशेदपुर के शास्त्री नगर में एक धार्मिक झंडे के कथित अपमान के बाद दो गुटों के बीच पथराव हुआ और जमा हुई भीड़ ने आगजनी भी की, जिसके बाद रविवार शाम को क्षेत्र में धारा एक सौ चौवालीस लागू कर दी गई। अधिकारियों ने जानकारी देते हुए बताया कि हिंसक भीड़ ने दो दुकानों और एक ऑटो रिक्शा को आग लगा दी। अधिकारियों ने कहा कि भीड़ को तीतर-बीतर करने के लिए पुलिस ने आंसू गैस के गोले दागे और कदमा थाना क्षेत्र के शास्त्री नगर में कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए पर्याप्त पुलिस बल को तैनात किया गया है। उप संभागीय अधिकारी पीयूष सिन्हा ने कहा कि दंड प्रक्रिया संहिता की धारा एक सौ चौवालीस के तहत निषेधाज्ञा लागू की गई है। पूर्वी सिंहभूम जिले के उपायुक्त विजय जाधव ने कहा कि कुछ असामाजिक तत्व शांति भंग करने की कोशिश कर रहे हैं और उन्होंने उनके साजिश को विफल करने के लिए आम नागरिकों से सहयोग का अनुरोध किया है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार पुलिस ने बताया कि इलाके में शनिवार रात तब से ही तनाव की स्थिति बनी हुई है, जब एक स्थानीय संगठन के सदस्यों ने रामनवमी के झंडे पर मांस का एक टुकड़ा चिपका पाया। बता दें कि इससे पहले जमशेदपुर में रामनवमी के जुलूस के दौरान भी दो गुटों के बीच झड़प के बाद पथराव हुआ था। पश्चिम बंगाल में रामनवमी जुलूस के दौरान हुई हिंसा के मामले में एन एच आर सी की फैक्ट फाइंडिंग टीम ने सोमवार दस अप्रैल को मुख्यमंत्री mamta banerjee की सरकार पर कई सवाल खड़े किए हैं। इस टीम के chief retired justice L Narasimha Reddy ने कहा कि पश्चिम बंगाल के हावड़ा और हुगली में हुई हिंसा के पीछे सी एम mamta banerjee की विफलता जिम्मेदार है। उन्होंने कहा कि पश्चिम बंगाल सरकार ने सारे नियमों का उल्लंघन किया है। इसके साथ ही उन्होंने मानवाधिकार के तहत पुलिस की भूमिका पर भी सवाल खड़े किए। उन्होंने कहा कि सी एम ममता की विफलता की वजह से राज्य में हिंसा हुई। आपको बता दें कि बीते हफ्ते जब एन एच आर सी की टीम पश्चिम बंगाल में हुई हिंसा की जांच करने हुगली पहुंची थी तो बंगाल पुलिस ने उसे आगे बढ़ने से रोक दिया था। इस मामले पर जस्टिस रेड्डी ने कहा था कि पुलिस कह रही है कि सी आर पी सी की धारा एक सौ चौवालीस लगाई गई है, लेकिन यहाँ ऐसा कुछ भी नहीं है। उनका कहना है कि सरकार डरी हुई है क्योंकि उनका पर्दाफाश हो जाएगा। गौरतलब है कि बीते हफ्ते पश्चिम बंगाल के हावड़ा और हुगली में रामनवमी जुलूस के दौरान पत्थरबाजी और बम फेंकने जैसी घटनाओं की वजह से हिंसा भड़क गई थी। उपद्रवियों ने दुकानों से लेकर कई सार्वजनिक संपत्तियों को आग के हवाले कर दिया था। महाराष्ट्र में विपक्षी दलों ने मुख्यमंत्री eknath shinde और उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस की अयोध्या जाने के लिए ऐसे समय में आलोचना की है जब विदर्भ और मराठवाड़ा में लाखों किसान पिछले दो दिनों में बेमौसम बारिश और ओलावृष्टि से फसलों और पशुओं के भारी नुकसान का सामना कर रहे हैं। विपक्ष ने ऐसे समय में इस दौरे की आलोचना करते हुए कहा कि किसान उन्हें छोड़ने के लिए शिंदे और फडणवीस को माफ नहीं करेंगे। ठाकरे गुट ने कहा कि मुख्यमंत्री महाराष्ट्र में रावण राज चला रहे हैं। आपको बता दें कि महाराष्ट्र के सी एम eknath shinde ने कई मंत्रियों और पार्टी विधायकों के साथ अयोध्या का दौरा किया है।
उनके इस दौरे को लेकर शिवसेना उद्धव बालासाहेब ठाकरे के नेता संजय राउत ने आरोप लगाया कि सरकार ने किसानों को मझधार में छोड़ दिया है। राउत ने कहा कि यह सरकार अयोध्या पर राजनीति कर रही है। भगवान राम जो असत्य के विरोधी थे, उन पर कभी कृपा नहीं करेंगे। मैं केवल यही आशा करता हूं कि ईश्वर उन्हें सद्बुद्धि प्रदान करे। राउत ने दावा किया कि उनकी पार्टी ने अयोध्या दौरों की शुरुआत की थी। उन्होंने कहा कि अगर शिंदे भगवान राम के सच्चे भक्त होते तो पार्टी के बंटवारे के समय अयोध्या जाते और सर्वशक्तिमान से पूछते कि वह जो कर रहे हैं वह सच है। इसके बजाय शिंदे सूरत और गुवाहाटी गए। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री eknath shinde दो दिवसीय यात्रा पर शनिवार को अयोध्या पहुंचे थे। इसे लेकर अब राज्यसभा के सदस्य कपिल सिब्बल ने भी आज सोमवार को शिंदे पर जमकर निशाना साधा है। मुख्यमंत्री eknath shinde के अयोध्या दौरे को लेकर कपिल सिब्बल ने ट्वीट कर लिखा कि शिंदे का अयोध्या दौरा, भगवान राम ने त्याग, सत्य और न्याय का मार्ग चुना, बाला साहेब ने भी उन्हीं सिद्धांतों को आत्मसात किया। पूर्व केंद्रीय मंत्री सिब्बल ने शिंदे पर प्रहार करते हुए कहा कि साजिशकर्ता, अवसरवादी, पीठ में छुरा घोंपने वाले बाला साहेब की विरासत को आगे नहीं बढ़ा सकते। दिल्ली के उपराज्यपाल विनय कुमार सक्सेना की दिए एक बयान पर केजरीवाल सरकार ने कई सवाल खड़े कर दिए हैं। दरअसल प्रधानमंत्री मोदी की डिग्री पर अरविंद केजरीवाल के पिछले दिनों उठाए गए सवालों को लेकर जब एल जी से पूछा गया तो उन्होंने अपने जवाब में कहा कि मैंने यह बयान सुना है जो मुख्यमंत्री ने कुछ समय पहले विधानसभा में दिया था। उन्होंने आगे कहा, मैं यह कहना चाहूँगा कि कभी भी किसी को अपनी डिग्री पर गुमान नहीं होना चाहिए, क्योंकि डिग्रियां तो पढ़ाई के खर्च की रसीदें होती हैं। शिक्षा वही है जो आपका ज्ञान और आपका व्यवहार दर्शाता है। एल जी ने कहा कि इन कुछ दिनों में मैंने देखा है कि किस तरह का व्यवहार हो रहा है। मैं यह कह सकता हूं कि अब यह बात भी साबित हो गई है कि कुछ लोग आई I T से डिग्री लेने के बावजूद अशिक्षित रह जाते हैं। वहीं अब इस पूरे मुद्दे पर केजरीवाल सरकार में जल मंत्री और बाढ़ एवं सिंचाई मंत्री सौरभ भारद्वाज ने उपराज्यपाल पर एक के बाद एक कई सवाल खड़े करते हुए कहा कि एल जी साहब का यह कहना बहुत शर्मनाक है कि डिग्री पैसे खर्च करने की रसीद है। आज दिल्ली के पास आई I T से पढ़े हुए मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल हैं, जिनके काम का क्रेडिट लेने एल जी साहब नाला नाला घूम रहे हैं। आप नेता ने आगे कहा कि एल जी साहब के कितने सेक्रेटरी, प्रिंसिपल सेक्रेटरी और जॉइंट सेक्रेटरी बिना डिग्री के हैं। वह डिग्री वाले क्यों रखे हुए हैं? सड़क पर चलते हुए बिना डिग्री वाले लोगों को रख लें, उन्हें अपना सेक्रेटरी तो डिग्री वाला चाहिए, जिस डॉक्टर से इलाज करवाना है वह डिग्री वाला चाहिए। और कहते हैं कि मुख्यमंत्री बिना डिग्री वाला भी चलेगा, प्रधानमंत्री बिना डिग्री वाला चलेगा, ये तो कमाल की बात है। सौरभ भारद्वाज ने कहा कि एल जी साहब अपना काम करें, हमें अपना काम करने दें। आप कुछ अच्छा करें तो हम आपकी तारीफ करें, हम कुछ अच्छा करें तो आप हमारी तारीफ करें। छत्तीसगढ़ के आबकारी मंत्री और बस्तर के प्रभारी मंत्री कवासी लखमा ने शराबबंदी को लेकर बड़ा बयान देते हुए कहा कि जब तक वे जिंदा हैं बस्तर में शराबबंदी नहीं होगी। उन्होंने कहा कि कम मात्रा में शराब पीने से शरीर को कोई नुकसान नहीं पहुंचता, लेकिन ज्यादा शराब पी ली जाए तो सेहत के लिए नुकसानदेह है।
दरअसल छत्तीसगढ़ के आबकारी मंत्री कवासी लखमा ने ये बयान अपने बस्तर प्रवास के दौरान शनिवार को जगदलपुर में दिया। इसके बाद से वे अपने इस बयान को लेकर सुर्खियों में आ गए हैं। शराबबंदी पर जब उनसे सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि यहाँ के लोग दारू पीने के स्टाइल को नहीं जानते हैं। दारू पीने से इंसान नहीं मरता, ज़्यादा पियोगे तो दारू जान ले लेती है। उन्होंने कहा कि शराब को दवा के रूप में पीना चाहिए, इससे इंसान मजबूत बनता है। उत्तर प्रदेश निकाय चुनाव की तारीखों का ऐलान हो गया है। यूपी चुनाव आयोग ने अपने बयान में कहा है कि यूपी में निकाय चुनाव दो दिन होगा, जिसमें चार और ग्यारह मई को वोटिंग होगी और तेरह मई को इस चुनाव के नतीजे जारी किए जाएंगे। बता दें, यूपी निकाय चुनाव के लिए दो चरणों में वोटिंग होनी है। पहले चरण में नौ मंडल में वोटिंग होगी, जिसमें सहारनपुर, मुरादाबाद, आगरा, झांसी, प्रयागराज, लखनऊ, देवीपाटन, गोरखपुर, वाराणसी शामिल हैं। इसके साथ ही दूसरे चरण में भी नौ मंडल में वोटिंग होनी है, जिसमें मेरठ, अलीगढ़, कानपुर, चित्रकूट, अयोध्या, बस्ती, आजमगढ़ और मिर्जापुर शामिल हैं। साथ ही बता दें कि नामांकन पत्रों को भरने और जमा करने की तारीख पहले चरण के चुनाव के लिए ग्यारह अप्रैल से सत्रह अप्रैल तक है और दूसरे चरण के चुनाव के लिए सत्रह अप्रैल से चौबीस अप्रैल तक है। वहीं निकाय चुनाव के लिए नामांकन वापस लेने की तारीख पहले चरण के चुनाव के लिए बीस अप्रैल है और दूसरे चरण के चुनाव के लिए सत्ताईस अप्रैल रखी गई है। इंडियन प्रीमियर लीग के जारी मुकाबले में आज सोमवार को रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर और लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम के बीच मैच खेला जाएगा।
आज के लिए बस इतना ही। बाकी की खबरों के लिए बने रहिए Satya Hindi डॉट कॉम पर।